नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का साहित्य ज्योति में। आज हम लोग मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा रचित भारत माता का मंदिर नामक कविता को पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम इस कविता की व्याख्या को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम मैथिलीशरण गुप्त जी के जीवन परिचय को देखते हैं। यदि हम इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म अठारह सौ छियासी ईस्वी में चिरगांव जिला झांसी में हुआ था और इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा अपने घर पर ही प्राप्त की थी, जिसमें इन्होंने संस्कृत, अंग्रेजी और बंगला का अध्ययन किया था। बाद में आगे चलकर आचार्य हजारी महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के संपर्क में आने के बाद उन्हीं की प्रेरणा से काव्य रचना में निपुणता प्राप्त की। ठीक है, तो बच्चों ये ध्यान रखिएगा कि इनका जन्म कहाँ हुआ था। ठीक है, और इसके अलावा आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का नाम विशेष रूप से याद रखिएगा, क्योंकि ये भी हिंदी के एक बहुत ही महान जाने पहचाने नाम है। ठीक है, और यदि हम मैथिलीशरण गुप्त जी की रचनाओं के बारे में बात करें तो इनकी प्रमुख रचनाओं में हमें भारत भारती, पंचवटी, साकेत, जयद्रथ वध, द्वापर, यशोधरा आदि तो मुख्य रूप से प्रसिद्ध है, परंतु इसके अलावा इन्होंने बहुत सारी नाटकों की भी रचना की है। अनुवाद लेखन में भी इनका इनकी उपलब्धि दिखाई देती है। यदि नाटक में बात करें तो मुख्य रूप से तिलोत्तमा, चंद्रहास, अनघ आदि काफी प्रसिद्ध रहे हैं। अनुवाद के क्षेत्रों में मेघनाद वध, प्लासी का युद्ध, ये इनकी प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने इनके जीवन परिचय को जाना, इनकी कुछ रचनाओं के नाम जाने। आइए अब हम आज की जो हमारी कविता है भारत माता का मंदिर, उसे पढ़ेंगे, उसकी व्याख्या को देखेंगे। यह देखिए, भारत माता का मंदिर यह समता का संवाद जहां। समता यानी समानता, समानता, संवाद यानी बातचीत, बात। सबका शिव, शिव यानी हित, कल्याण यानी भलाई। यहाँ है पावे सभी प्रसाद, प्रसाद यानी आशीर्वाद। ठीक है, आप ये ध्यान रखिएगा, आशीर्वाद यहाँ। ठीक है, देखिए इन दो पंक्तियों के बारे में बताते हैं। इसमें कवि बोलते हैं, मैथिलीशरण गुप्त जी के अनुसार भारत जो है वो कोई केवल एक देश नहीं है, बल्कि यह एक मंदिर है। यह भारत माता का मंदिर है, जहां हमें क्या दिखलाई पड़ता है, जहां हमें समन, जहां हम लोगों ने समानता की भावना पर सबसे अधिक बल दिया है, सबसे अधिक महत्व दिया गया है। और इस भारत भूमि में क्या होता है, सबका शिव और कल्याण, यानी इस भारत भूमि में सबका हित और कल्याण होता है। तथा जहां पर सभी को उन्नति और विकास का आशीर्वाद प्राप्त होता है। ठीक है, के बाद देखिए, जाति धर्म या संप्रदाय का नहीं भेद व्यवधान यहाँ, सबका स्वागत सबका आदर सबका सम सम्मान यहाँ। ठीक है, व्यवधान का अर्थ होता है अड़चन। ठीक है, सबका स्वागत सबका आदर सबका सम, सम यानी समान, ठीक है, सम्मान यहाँ। तो कवि क्या बतलाते हैं कि यह देश यानी हमारी जो भारत भूमि है वो ऐसी है जहां पर सभी जाति धर्म संप्रदाय और वर्ग आधारित किसी भी प्रकार का भेदभाव हमें देखने को नहीं मिलता है। यानी हमारे भारत भूमि में किसी भी प्रकार की जाति धर्म संप्रदाय और वर्ग के आधार पर भेदभाव देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर सभी का स्वागत होता है, सभी को उचित सम्मान प्रदान किया जाता है। आगे क्या बताते हैं कवि? आगे बताते हैं कि आगे इन पंक्तियों में कवि बतलाते हैं कि भारत भूमि समन्वय की ऐसी भूमि है जहां सभी धर्मों के लोगों को बिना भेदभाव के अपने धर्म और रीति रिवाज को पालन करने का अवसर प्रदान किया जाता है। और इसी में आखिरी दो पंक्तियों में क्या बताते हैं कि देखिए, राम रहीम बुद्ध ईसा का सुलभ एक सा ध्यान यहाँ, भिन्न भिन्न भव संस्कृति, भव यानी संसार, ठीक है, भिन्न भिन्न भव संस्कृतियों के गुण गौरव का ज्ञान यहाँ। तो इन पंक्तियों में कवि बतलाते हैं कि राम रहीम बुद्ध ईसा सबकी आराधना इसी भूमि पर संभव है, क्योंकि भारतवर्ष ही एकमात्र ऐसा देश है जहाँ सभी धर्मों के लोग, सभी जाति, सभी संप्रदाय के लोग एक साथ मिलजुल कर आपस में रहते हैं। अतः इस समता की भूमि पर विश्व की विविध मानव संस्कृतियों का विकास, प्रचार प्रसार संभव हुआ है। ठीक, आइए हम आगे की पंक्तियों को देखते हैं। चलिए, नहीं चाहिए बुद्धि वैर की, ठीक है, वैर यानी शत्रुता, वैर शब्द का अर्थ होता है शत्रुता। भला प्रेम उन्माद यहाँ, उन्माद यानी नशा, ठीक है। सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। सब तीर्थों का एक तीर्थ या हृदय पवित्र बना ले हम, आओ यहाँ अजात शत्रु बन सबको मित्र बना ले हम। अजात शत्रु का क्या मतलब होता है? जिसका कोई शत्रु ना हो। अजात शत्रु यानी जिसका कोई शत्रु ना हो, ठीक है। रेखाएं प्रस्तुत है अपने मन के चित्र बना ले हम, सौ सौ आदर्शों को लेकर एक चरित्र बना ले हम। तो हम पहले इन दो पंक्तियों का अर्थ समझते हैं। देखिए इसमें क्या कहा गया है कि भारत माता के इस पावन मंदिर में शत्रुता और बैर भाव के लिए कोई स्थान नहीं है। कह रहे हैं ना, नहीं चाहिए बुद्धि वैर की, यानी कि इस भारत भूमि में, इस पवित्र मंदिर में शत्रुता और वैर के लिए कोई स्थान नहीं है। हम भारत समस्त संसार के समस्त संकीर्ण भावनाओं से ऊपर उठकर हमें किसे अपनाना है? प्रेम को अपनाना है, है ना। भला प्रेम उन्माद यहाँ, हमें प्रेम रूपी नशे को अपनाना है। सारी जो संकीर्ण बंधन है, अड़चने हैं, जो भी बुद्धि वैर है, शत्रुता है, उसे छोड़कर प्रेम भाव को अपनाना है, ठीक है। सबका शिव कल्याण यहाँ पावे सभी प्रसाद यहाँ। कभी कहते हैं कि हमें मिलजुल कर अपने हृदय में प्रेम का संचार करना चाहिए और पावन, और इसे पावन बना देना चाहिए, ठीक। और क्या बताते हैं, देखिए, सब तीर्थों का एक तीर्थ यह हृदय पवित्र बना ले हम, आओ यहाँ अजात शत्रु बन सबको मित्र बना ले हम। यानी अपने हृदय को बोल रहे हैं कि पावन हृदय सब तीर्थों से बड़ा है। सभी तीर्थों में सबसे बड़ा तीर्थ कौन सा है? हमारा हृदय है। और यदि हम अपने हृदय को पवित्र बना ले तो हृदय की पवित्रता और प्रेम के द्वारा क्या कर सकते हैं? अपने हृदय की पवित्रता और प्रेम के द्वारा हम अपने शत्रु को भी अपना मित्र बना सकते हैं, ठीक है। अपने शत्रु को भी अपना मित्र बनाया जा सकता है। अपने, हमें अपने मन में प्रेम, पवित्रता, बंधुता और सद्भावना रूपी रेखाओं से उत्तम चरित्र, ये जो पंक्ति है ना, देखिए अंतिम दो पंक्तियां, कि रेखाएं प्रस्तुत है अपने मन के चित्र बना ले हम, सौ सौ आदर्शों को लेकर एक चरित्र बना ले हम। इसी में कहा जा रहा है, इन्हीं दो पंक्तियों के बारे में कहा जा रहा है कि हमें अपने मन में प्रेम, पवित्रता, बंधुता और सद्भावना रूपी रेखाओं से क्या करना चाहिए? उत्तम चरित्र, उत्तम चित्र गढ़ना चाहिए, यानी अपना चरित्र उत्तम एवं सुंदर बनाना चाहिए, जिससे हम सबके सामने अपना और अपने देश और अपने समाज का आदर्श रूप प्रस्तुत कर सके। यदि हम अच्छे होंगे, हमारा चरित्र अच्छा होगा, हमारे अंदर प्रेम और सद्भावना होगी, तो हम सामने वाले को भी अच्छा बना सकते हैं, अपने देश के अच्छे स्वरूप को, अच्छे आदर्श को प्रस्तुत कर सकते हैं। आइए आगे की पंक्तियों को देखते हैं। देखिए क्या कहा गया आगे की पंक्ति में, कोटि कोटि, कोटि यानी करोड़ों, ठीक है, करोड़ों, कोटि कोटि कंठो, कंठो यानी स्वरों, ठीक है, कोटि कोटि कंठों से मिलकर उठे एक जयनाद, जयनाद यानी विजय की घोषणा, विजय की घोषणा। सबका शिव कल्याण यहाँ है, पावे सभी प्रसाद यहाँ। ठीक है, मिला सत्य का हमें पुजारी, सफल काम उस न्यायी का, मुक्ति लाभ कर्तव्य यहाँ है एक एक अनुयायी का। बैठो माता के आंगन में, नाता भाई भाई का, एक साथ मिल बैठ बांट लो अपना हर्ष विषाद। हर्ष विषाद यानी सुख दुख, ठीक है, खुशी गम जिसे हम कहते हैं, गम सुख दुख, ठीक है। तो देखिए क्या कह रहे हैं कवि, कह रहे हैं कि कवि सभी देशवासियों को एकजुट होकर कोटि कोटि कंठों से, यानी एकजुट होकर जयनाद करने का आह्वान कर रहे हैं, यानी विजय की घोषणा करने के लिए कर रहे कह रहे हैं। और क्या कह रहे हैं, वे सभी को संगठित होने के लिए कह रहे हैं ना, कि सभी को संगठित होकर सबका विकास और सबका कल्याण करने का मंत्र देते हैं। उनके अनुसार, यानी कवि के अनुसार क्या है, भारत भूमि ही वह पावन भूमि है, ठीक है, जहां पर हमें गांधी के रूप में सत्य का पुजारी मिला। आपको पता है गांधी जी सत्य और अहिंसा के पुजारी थे, तो उसी उन्हीं के लिए ये लाइन कही गई है, उन्हीं के लिए पंक्ति कही गई है कि मिला सत्य का हमें पुजारी, सफल काम उस न्यायी का। यहाँ पर गांधी जी के बारे में कहा जा रहा है कि भारत ही वह पावन भूमि है जहाँ पर हमें सत्य का पुजारी यानी कि गांधी जी मिले। गांधी जी ने सत्य और अहिंसा के दम पर ही देश के स्वाधीनता आंदोलन को सफल बनाया, है ना, और भारत स्वतंत्र हो पाया। मुक्ति लाभ कर्तव्य यहाँ है एक एक अनुयायी का। तो आगे क्या बता रहे हैं कि उन्होंने लाखों लोगों को वास्तविक मुक्ति का अर्थ समझाया। उनके बहुत सारे अनुयायी थे, यानी उनको अनुसरण करने वाले थे, उनके बातों को मानने वाले थे, तो उन्होंने लाखों लाखों लोगों को वास्तविक मुक्ति का अर्थ समझाया था, उनको बताया था, ठीक है। और उनके सिद्धांतों को आत्मसात कर उनके राह पर चले हजारों लोग, ठीक है, और आजाद भारत का सपना पूरा हो सका। कवि आगे कहते हैं, ठीक है, कवि इन जो आखिरी की दो पंक्तियां हैं, देखिए ये वाला, इसमें कह रहे हैं कि बैठो माता के आंगन में, नाता भाई भाई का, एक साथ मिल बैठ बांट लो अपना हर्ष विषाद यहाँ। तो यहाँ पर कवि क्या कह रहे हैं, यहाँ पर कवि कह रहे हैं आखिरी की पंक्ति में कि हमारे घर के आंगन के समान है, ये जो भारत भूमि है वो हमारे घर के आंगन के समान है, जहाँ सबके बीच भाई भाई का नाता है, सभी लोगों के बीच, चाहे वो किसी भी धर्म के हो, जाति के हो, संप्रदाय के हो, सबके बीच आपसी प्रेम और भाईचारा है, सभी के बीच भाई भाई का नाता है। इसलिए सबको क्या करना चाहिए, सबको एक साथ बैठकर अपने सुख दुख को आपस में बांट लेना चाहिए और अपनी एकजुटता का परिचय देना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर ये जो कविता है यह मुख्य रूप से एक राष्ट्रवादी कविता है, जिसमें भारत भूमि के महत्व को दर्शाया गया है, समता के महत्व को दर्शाया गया है और बतलाया गया है कि भारत जो है वो सभी धर्मों, सभी संप्रदायों का का एकजुटता का स्थान है, एकजुटता का प्रतीक है, जहाँ पर सभी लोग प्रेम के साथ रह सकते हैं। तो आशा है आपको यह कविता अच्छे से समझ में आई होगी और आपको यह वीडियो अवश्य अच्छी लगी होगी, यह आपके लिए उपयोगी होगी। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगे, उपयोगी लगे तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और एक बात, इसी पाठ का जो प्रश्न उत्तर है वह हम लोग इसके आगे की वीडियो में करेंगे, ठीक है। इसी के साथ हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।